सबी कुछ जैन दोस्तों आप सबी का हार्दिक सौगत है इंडियास भारत पे आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे वाजमा आपके लिएक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंट्रोस्टिंग वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के म बहुत कुछ जानने को मिलेगा तो इस सेंट देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताके हम आपके से लेटेस्ट और इंफरमेटिव वीडियो लाते रहें तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और आप में इसके बारे में बात करेंगे ज जो है हम आज की इस पहली खबर की तरफ चलते हैं और हम आप को यह बताते चलें जैसे आप जानते हैं कि पी आई ए को जो है प्राइविटाइस कराने की कोशिश की जारी है यानि कि पाकिस्तान की जो सरकारी एरलाइन है उसको प्राइविटाइस करने की कोशिश की जारी ह जो कि 85 बिलियन रुपीज बताई जा रही है मगर वो 10 बिलियन पे लेने के लिए तैयार थे लेकिन खैर अब कहा ये जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब की बेटी यानि कि पंजाब की सीम जो है अचकल चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ उन्हों ने अपने फादर नवा फॉज को कहा झाता है कि जी वहाँ पे पंजाबी फॉज करते हैं हमारे बहुत से इंडियन दोस्ट और इंडियन यूटिउबरs या इंडियन फॉज के लोग और इंडियन दोस्ट जो मिडियम है सब जुए उन्होंने पाकिस्टान की जो आर्मी है उसको पंजाबी दिये कि मरियम नौास चाहती है कि नौद शरीफ साब जो है आ वह एरलाइन खरीड ले और यानि के प्याइए को वह खरीड़ ले और उसके बाद उसका नाम जो है वह पंजाब एर रखने के उपर भी गोर्ण किया जा रहा है अजीब सी बात है अ क्उभ पंजाब संध या क पी के या कोई भी नाम क्यों हो एरलाइन का नाम पाकिस्तान से ही होना चाहिए और पाकिस्तान ही होना चाहिए जैसे के पहले था पी आई ए तो अब जो है नाम बदल के पंजाब करने की कोई अजीब सी बात लग रही है लेकिन खैब बाराल क्योंकि कोई खरीदी नहीं रहा जो इस एरलाइन को लेने के लिए तैयार हो पहले तो हमें बहुत से चूरन खिलाए गए थे और कहा ये गया था कि जी सवजी अरब ले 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 लेकिन उसके बाद हुआ ये कि सबने टाटा बाई बाई कर दिया अब नवाज शरीफ सहाब की स्टेटमें आईए कि मरियम नवाज चाहती है कि नवाज शरीफ सहाब जो है वो इस एरलाइन को खरीद ले अब देखते हैं कि जी वो लेते हैं या नहीं लेते लेकिन एक बार तो तैय है और वो ये कि मरियम नवाज जो पहले ये कहा करती थी कि जी उनके पास जो है वो लंड़न में तो क्या पाकिस्तान में भी कोई घर अपना नहीं है और वो बहुत गरीब तो सी या कह लिजिए कि बहुती विडिल क्लास फैमली का अपने आपको बताती है ठीके लिए उनके पास पैसा नहीं है तो उनके अबबा जी के पास इतना पैसा है कि वो पूरी की पूरी एरलाइन के लिए तैयार है बाराल देखते हैं कि वो आगे कहां तक बढ़ते हैं लेकि नवाज शरीफ साब का ये स्टेटमेंट सामने आ चुका है इसलिए वो अपने इस स्टेटमेंट से हट नहीं सकते हैं वो ये नहीं कह सकते हैं कि नहीं हमारे पास तो पैसा ही कोई नहीं है हम कैसे खरीलेंगे लेकिन यह जरूर है कि अब न्वाजशरीफ साभ का अपना स्टेटमन्ट भी आगया है और उनका कहना भी यही है कि उनकी बेटी मरियम नवाज चाती यह नवाजशरीफ साब जो हैं जी हैं वह एरलाइन खरीलने लेकिन खायर देखते हैं या नहीं बात हम क कर्वती जी की जी या मिथन दा I'm a disco dancer जी या वो बले तो जी मिथन साब जो हैं वो वारत के सासद पाकिस्तान में भी बहुत फेमस हैं उनकी मूवी यहां भी बहुत देखी जाती हैं और अभी भी देखी जाती हैं जब कभी भी आते हैं लेकिन का लास्ट वे ने उनकी जो द जगा पर कोई पॉलिटिकल डेली या इवन्ट था वहां पर बात की और उसके बाद उनकी जो बात थी उनकी कहेवे जो वर्ड्स थे वो एकदम वारल कर दी गई और हर तरहां से यह बताया गया कि मितन चकरबती जी ने यह कहा है कि वो मुसल्मानों को जो है काट कर नदी में फेक देंगे ठीक है यह चीज जो है यह पाकिस्तान से ही नहीं पाकिस्तान वाले तो बहुत बात में शुरू है उससे बहुत पहले भारत के जो मुसलिम्स हैं कई मुसलिम आइडी जो वेल नोन किसम के लोग भी हैं और ट्विटर पे और हर जगा एक्टिव हैं उन्हों न लिखा नहीं सकते हैं कोई कॉपी राइट वगेरा का इशू ना हो जाए या आप सोशल मीडिया पर जाएंगे तो बहुत एजिली अवेलेबल है वहां पर वहां पर अगर आप जाके पूरी बास सुनेंगे मितिन जी की तो वह यह कह रहे हैं कि जी जो हम यह कह रहे हैं कि ह हम बेंगौल में यानि जो भारत के अंदर बेंगौल है वहां पर हम जो 70% हैं और हिंदूस जो हैं वो 30% है तो हम 70% लोग जो हैं 30% लोगों को काट कर नदी में फैंक देंगे ठीक है यह उन्होंने कहा तो उसके जवाब में मितिन जी ने यह कहा के जी ऐसा करोगे तो हम भ इसने पहले बात की उनका नाम जो बताया जारह हमाईयू ओ हमाईयू कबीर हमाईयू कभी कोई TMC के कोई मेंबर है TMC कोई मेरे और को पॉलिटिकल पार्टी है या कुछ है यह हमारे इंडियन जो फॉल्वर्ड जैस सब्सक्राइबर्स हैं या दोस्तें में जादा अच्छ हैं मुस्लिम्स वहाँ पे बंगॉल में यह जो इंडिया में जो बंगॉल है वहाँ पे और हम उसमें 30% हिंदूस जो है उनको काटके नदी में फिखनेंगे अब जाहर है यसी बात कोई भी सुनेगा उसको बुरा लगेगा और अगर वो जवाब देगा तो वो कुछ इसी तर कर अब कर हाला के वहाँ पहला क्लिब जो या पहली बात जो है वह साथ ही सुन सकते हैं अब अगर कोई काना में उग्लियं दे चाहें और वो और कहें कि parl be झालit के लिए जे आए नहीं पाकिस्तान की बात और है पाकिस्तान नहीं पाकिस्तान में जो लोग रहते का रहे हैं वह विडियो में उनंहें जो पहले धम्की मिली है जो लोगıl रहते हैं उनको पहले मुस्लिम्स की तरफ से यह थ्रट आया उसके बाद उन्होंने जवाब में कहा है कि अगर तुम ऐसा करोगे तो हम भी ऐसा करेंगे लेकिन नहीं जो इंडियन मुसलिम्स हैं और जिसमें मैंने कहा कि कई किसम के लोग मुझे निपटा के वह जborर नहीं है वह और इसक candidate है कर दी कि अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो थोड़े से अपने कांग साफ किजी और एक बार और वीडियो को देख लिए किसी भी तरह की कोई वीडियो हो कोई स्टेट्मेंट हो या कोई बात हो उसको अगर अपनी कोई अपना कोई ओपीनियन बना रहे तो मेरा ख्याल है आपक या हो सकते हैं कोई चीज आपके सर के ओपर से चली गई हो तो बारहल यह चीज हुई है और उसके बाद मितन जिनका बहुत अच्छा नाम है या कह लिजे जिनको बहुत एक लोग पसंद करते हैं एस अक्टर बहुत जादा पसंद करते हैं क्यूंकि उनके पॉलिटिकल कारिय फिकता है पर बोलना शुरू करदिया मगर हैरत की बात यह jsुआ है जिनको पहले के जिरेने लोगे जा थे दमकि आई है थी न później जा उट कर मैं हिर आण हम 70% काटके पर बादेवान के तो ऊचिस किसी ada सुनी आस्ट एं पतादा नहीचा से ए्धाश Allग पता में चाहते और अपनी मर्जी से उनके बारे में ये बात करनी शुरू कर दिया और ये कहना शुरू कर दिया जो कि आप उस क्लिप में बहुत एजीली समझ सकते हैं अगर आप समझना चाहें मगर भारन अफसोस होता है मुझे इस तरह की चीजएं देख पर के जिसकी वजह से लोग जो है किसी के बारे में भी कोई गलत किसम की उपीनिन बना लेते हैं और बात करनी शुरू कर देते हैं और वो भी ऐसे लोग जिनको लोग सुनते हैं देखते हैं वो भी अपने ही लोगों के खिलाफ जो है वो इस किसम की गलत स्टेट्मेंट दे रहे हैं कि जबके सुनाई ज़र ऐसा नहीं कि किसी ने कह दिया और आपने आके बता दिया तो काइदा वीडियो मौझूद हो और जिसमें वीडियो में बात की गई हो यानि जिसको अगर टीवी चैनल पे यूट्यूब चैनल पे या किसी इवन में कामरा के सामने खड़े होकर बोला गया हो वो बात से आप मुकर नहीं सकते तो वो चीज़ होने के बावजूद भी जो है जागे उनको गले मिलते होंगे और उनको मिठाईयां खिलाते होंगे लेकिन भारल हेट स्पीच मुझे उनकी कहीं से नहीं लगी मुझे सर्फ यही लगा कि उन्हों ने जो सुना यानि जो महां के मुस्लिम लीडर ने जो बात की और उसके जवाब में मितंदा ने यह य यानि के जो हुमायू कबीर साब जो है कोई उन्हों ने जो अपनी बात की थी और उन्हों ने जो धंकी दी थी हिंदू कम्यूनिटी को भारत में रहते हैं पाकिस्तान में नहीं पाकिस्तान की बात होती तो हम कहते हैं जी माइनोर्टी को डरा रहे धंका रहे लेकिन यह व मुसल्मान लीडर उठकर और कह देता है कि जी हम तो 70% है इस एरिया में और हम तो 30% को काट के नदी में फेक देंगे ये डरावा मुसल्मान है इसको डरावा कहते हैं मुझे तो समझ नहीं आ रही कि कौन सा डर खौफ है जिसमें बढ़ बढ़के आप इस किसम की धंकियां ल लेकिन अपनी बात नहीं देखते लेकिन कैन मैं यह नहीं कह रही कि सब लोग एक जैसें कुछ लोग अच्छे भी होंगे लेकिन बासारी यह कि वो जो कुछ अच्छे है ना वो बिचारे भी इन जैसों की वज़जह से खौ़र होते हैं और उनको भी गलती समझा जाता है लेकिन बार यहां पर जो है मैंने सोचा कि मैं आपको बताऊं कि मेरे ख्याल से जो हमारे फॉलोवर्स हैं या जो हमारी बात थोड़ी वो सुनते उनसे मैं जरूर रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज आप अगर आपको को कोई गलत बात आपके दिमाग में आई हो अब इत आपको बीन के जवाब में या इनकी बात के जवाब में उसी लेवल पर जाके बात नहीं करनी चाहिए ती मगर होता ही है यह जिसको जो जबान समझ में आती है उसी जबान में बात करनी पड़ती है तो इस वज़ा से मुझे लगता है कि क्योंके पहली गलती जो हुमाई कबीर की थी दिनों ने धमकी दी दिनों ने थ्रेट किया दिनों ने कहा कि इन्ड़ों को काटके नदी में डाल देंगे तो इसी वज़ा से उनको उसी जबान में मितनदाने जवाब दिया जो कि एक त करता हूं कि वीडियो को अपने अंतक देखा होगा और हमेशा की तरह आरजू कास्मी जी की बाते उनका पॉइंट अव यू आपको काफी पसंद आयोगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलाओगा तो यह वीडियो गर आपको अच्छी लगी है इसे ल सेक्षियो में लिखकर ज़रू बताएं और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से लेटिस इंट्रोस्टिंग और मज़ेदार वीडियो लाते रहें जै हिंद जै भारत